नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org आज हम बनाएंगे मज़ेदार सी चिकन ब्रियानी ब्रियानी बनाने के लिए जिन अज़्जा की जरूवत है उसमें शामिल है सेला चावल 750 ग्राम यानि तीन बाव चिकन 750 ग्राम यानि तीन बाव ओइल हाफ कप प्याज स्लाइस किया हुआ आधा किलो लसन अद्रक का पेस्ट टू टेबल स्पून टमाटर आधा किलो ब्लेंड हुए वे दही एक पाव बिर्यानी मसाला एक पैकेट लीमू एक बारीक गोल स्लाइस काट ले पोदीने के पत्ते दो टेबल स्पून हाथ से तोड़ ले हरा धनिया टू टेबल स्पून बारीक कटा हुआ जर्दा रंग वन फोर्थ टी स्पून तरकीब चिकन को अच्छे तरीके से धो कर एक चन्नी में रख दें ताकि उसका पानी ड्रेन हो जाए और चावलों को अच्छे तरीके से धो कर एक घंटे के लिए बेगो के रख दें फिर एक पती ली लें उसमें आदा कब ऑईल गरम कर लें स्लाइस किया हुआ प्याज लाइट गोल्डन होने तक उसमें फ्राई करें इसके बाद टू टेबल स्पून लसन अदर का पेस डाल कर दो से तीन मिनट तक फ्राई करें अब इसमें चिकन डाल कर उसको भी फ्राई कर लें चिकन जब हलका गोल्डन हो जाए तो उसमें ब्लेंड किये हुए टमाटर और दही शामिल करें जब दही का पानी खुश्क हो जाए तो ब्रियानी का मसाला डाल कर अच्छे तरीके से भून लें ताके ओइल ग्रेवी के उपर आ जाए दूसरे चूले पर पतीली में चावलों से डेड़ गुना जादा मिकदार पानी की रखकर उबाल ले जब पानी उबलने लगे तो भीगे हुए चावलों का पानी ड्रेन करके उन चावलों को इस उबलते पाने में शामिल करें और साथ टू टेबल स्पून नमग एड़ करें जब चावल 70 फीसद पक जाएं या एक कनी जित्ते रह जाएं तो छनी में डालके इसके पानी को ड्रेन कर लें अब एक बड़े पतीले में उबलेवे चावलों की एक तेह लगाएं उसके बाद चिकन के सालन की तेह लगाएं और जो आपके पास धनिया पुदीना और लीमू कटा हुआ था उसको स्प्रिंकल कर दें इसके बाद बकिया चावल उसके शामिल करें आखर में जर्दा रंग छिड़क के धकन से कवर कर दें और ब्रियानी को दम पे रख दें 15 मिनट के दम के बाद धकन हटा कर चावल और सालन को अच्छी तरीके से मिक्स कर लें जीरे के राइते और सैलेट के साथ सर्फ करें ये थी आज की रेसिपी अब आपसे अगली रेसिपी में मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफिज झाल झाल